नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने YouTube channel Riya study point में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सामान्य अध्ययन यानी GK एंड GS से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाले हैं। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किए हैं सारे ही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे। फ्रेंड्स, तो वीडियो में आप अंत तक बने रहें और वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन रखा गया है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक जरूर देखें फ्रेंड्स, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। आज की वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सी नदी जम्मू कश्मीर से प्रवाहित नहीं होती है? देखिए फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ, अगर किसी का भी राइट आंसर आपको पता है तो अपने कमेंट बॉक्स में आप जरूर लगाएं और वीडियो के लास्ट में आप अपने स्कोर भी शेयर कर सकते हैं कि आपने कितने राइट आंसर्स दिए हैं। तो निम्न में से वह नदी सिंधु नदी है जो जम्मू कश्मीर से प्रवाहित नहीं होती है, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, नए मानचित्र के अनुसार जो सिंधु नदी है या लद्दाख से प्रवाहित होती है, तो आप इसे याद रखेंगे। और यदि बात करें हम सिंधु नदी की लंबाई की, तो सिंधु नदी की जो लंबाई है यह 2880 किलोमीटर है। कितनी? 2880 किलोमीटर है सिंधु नदी की लंबाई। और यदि हम बात करें कि भारत में सिंधु नदी की लंबाई कितनी है, तो भारत में सिंधु नदी की लंबाई 1114 किलोमीटर है। तो आप इन दोनों ही फैक्टों को याद रखेंगे। यदि आपसे पूछा जाता है कि सिंधु नदी की कुल लंबाई कितनी है तो वह 2880 किलोमीटर है। और यदि हम बात करें कि भारत में सिंधु नदी की लंबाई कितनी है, तो भारत में सिंधु नदी की लंबाई है 1114 किलोमीटर। तो आपको ये फैक्ट याद रखने हैं। और जो सिंधु नदी है यह पाकिस्तान की राष्ट्रीय नदी है, तो इम्पोर्टेंट फैक्ट है फ्रेंड्स। तो जितने भी फैक्ट मैंने बताए आप सारे याद रखें। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग जो है जम्मू कश्मीर में है, यानी जो डी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर आ जाएगा। और इस सुरंग का अगर आपसे नाम पूछा जाता है तो भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग जो है इसका नाम है चेनानी नासरी, जो कि जम्मू कश्मीर में है, तो आपको इसको याद रखना है। और इसकी लंबाई की बात करें, अगर इसकी लंबाई पूछी जाए आपसे तो 9.28 किलोमीटर जो इसकी लंबाई है, तो आप इसे याद रखेंगे। और जो चेनानी नासरी सड़क सुरंग है इसका नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी कर दिया गया है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन जो है और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो आपको इसका नाम याद रखना है क्योंकि बदले हुए नाम ज़रूर पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। तो जो चेनानी नासरी सुरंग है इसका नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी कर दिया गया है फ्रेंड्स, सो इम्पोर्टेंट है, आप इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड है, कौन सा देश विश्व का सबसे अधिक सोना उत्पादन करता है? तो विश्व का सबसे अधिक सोना उत्पादन करने वाला जो देश है या चीन देश है, यानी ए ऑप्शन जो है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, सोने का उत्पादन सबसे अधिक चीन करता है, लेकिन भंडार सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया के पास है, तो आप इस दोनों देश को ही याद रखेंगे। लेकिन यदि भारत की बात आती है तो भारत में जो कर्नाटक राज्य है यहाँ पर उत्पादन एवं भंडार दोनों में ही कर्नाटक राज्य पहले स्थान पर है फ्रेंड्स, तो आप इन दोनों को ही याद रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो झीलों के अध्ययन को निम्नोलॉजी कहा जाता है, यानी जो डी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे जो टोपोलॉजी लिखा है तो टोपोलॉजी में आकार का अध्ययन किया जाता है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे लिखा है हाइड्रोलॉजी, तो हाइड्रोलॉजी जो है इसमें जल का अध्ययन किया जाता है। और जो पोटोलॉजी है तो पोटोलॉजी में नदी मार्ग को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन किया जाता है। तो आप इन सभी को याद रखेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कैम्बे की खाड़ी किस राज्य में स्थित है? फ्रेंड्स, अगर आपको इसका आंसर पता है तो अभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो जो कैम्बे की खाड़ी है या गुजरात राज्य में स्थित है, यानी सी ऑप्शन जो है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जो खंबात की खाड़ी है, यानी खंबात की खाड़ी को ही कैम्बे की खाड़ी कहा जाता है, जो कि गुजरात गुजरात राज्य के तट के पास स्थित है। तो फ्रेंड्स, आप इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में किस धार्मिक समूह की वृद्धि दर निम्न में से सबसे कम है? तो भारत में धार्मिक समूह की वृद्धि दर सबसे कम जैन धर्म की है, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म की वृद्धि दर जो है यह ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट है। यही बात करें अगर हम बौद्ध धर्म की, तो बौद्ध धर्म की वृद्धि दर जो है यह ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट है। और यदि बात करें हम सिख धर्म की, तो सिख धर्म की वृद्धि दर जो है यह वन पॉइंट सेवन परसेंट है। और यही बात करें हम ईसाई धर्म की वृद्धि दर, तो यह टू पॉइंट थ्री परसेंट है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, राज्य और जनजाति के संदर्भ में किसका मिलान सही नहीं है? तो फ्रेंड्स, चलिए हम एक एक करके सारे ही ऑप्शन चेक कर लेते हैं। तो जो आंध्र प्रदेश राज्य में है इसमें अंध जनजाति पाई जाती है, तो ये सही लिखा हुआ है। जो असम राज्य है इसमें गारो जनजाति पाई जाती है, तो ये भी सही लिखा हुआ है। जो हिमाचल प्रदेश है इसमें गद्दी जनजाति पाई जाती है और ये भी सही लिखा हुआ है। और जो यहाँ पे डी ऑप्शन लिखा हुआ है राजस्थान रामोसी, तो यहाँ पे जो आंसर है इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो रामोसी जनजाति है ये राजस्थान की नहीं है। जो रामोसी जनजाति है यह महाराष्ट्र की जनजाति है। तो फ्रेंड्स, आप इसे याद रखेंगे। रामोसी जाति कहाँ की है? महाराष्ट्र की। तो आप इसे याद रखें। यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option D. Question number eight है, कोई पिंड ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषण करता है जब वह हो। तो कोई पिंड ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषण जब करता है जब वह काला और खुरदरा होता है, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, काली तथा खुरदरी सतह वाली वस्तु सबसे अधिक अवशोषण और सबसे अधिक उत्सर्जन करती हैं, और यही कारण है कि काली सतह वाले बर्तन में खाना जल्दी पक जाता है। तो आप इसे याद रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस विद्वान को एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का जनक कहा जाता है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का जनक जॉन मैकार्थी को कहा जाता है, यानी जो सी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जॉन मैकार्थी जो है यह अमेरिका के एक कंप्यूटर और संज्ञानात्मक वैज्ञानिक थे, तो आप इन्हें याद रखेंगे। और यहाँ पे एआई का फुल फॉर्म पूछा जाता है आपसे कि एआई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो एआई का फुल फॉर्म होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, जिसे कृत्रिम बुद्धिमत्ता भी कहा जाता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी कृत्रिम तरीके से विकसित की गई बुद्धि को कहते हैं फ्रेंड्स। तो इतना आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी क्रोम। जो क्रोम है यह एक सर्च इंजन नहीं है, जबकि क्रोम एक ब्राउज़र है। क्या है? क्रोम एक ब्राउज़र है। तो चलिए सबसे पहले हम सर्च इंजन के बारे में जान लेते हैं कि सर्च इंजन होता क्या है। तो सर्च इंजन एक ऐसा प्रोग्राम है जो इंटरनेट के असीमित डेटाबेस से यूज़र के सवाल को खोजता है, जैसे कि गूगल, याहू, विंग, ये सारे सर्च इंजन हैं। और ब्राउज़र क्या कहलाता है? तो ब्राउज़र एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ब्राउज़र एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो इंटरनेट पर मौजूद वेबसाइटों को खोलने का काम करता है, जैसे कि Google, Chrome, Firefox, U C browser, E T C, ये सारे ब्राउज़र हैं जो कि जो कि वेबसाइटों को खोलने का काम करते हैं फ्रेंड्स। तो आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, दक्षिण भारत की नदियों में से सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो दक्षिण भारत की नदियों में से सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी है, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और गोदावरी नदी की लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। कितनी है? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर जो है यह गोदावरी नदी की लंबाई है। अच्छा, आपके एग्जाम में इसका उद्गम स्थल और समागम स्थल भी पूछा जाता है। तो गोदावरी नदी का जो उद्गम स्थल है यह नासिक के त्र्यंबक गांव से होता है और समागम बंगाल की खाड़ी में जाके गोदावरी नदी गिरती है। तो फ्रेंड्स आप इसे याद रखेंगे गोदावरी नदी से इतने फैक्ट। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स इजी सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा। सूर्य को देखने के लिए हेलियोस्कोप का प्रयोग किया जाता है, यानी जो सी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, तो आपको इसको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मिर्मिकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो मिर्मिकोलॉजी में चींटियों का अध्ययन किया जाता है, यानी जो B option is the right answer friends. और यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि जो चींटियाँ हैं यह किस कुल से संबंधित जीव हैं? तो चींटियाँ जो हैं यह फार्मिडी कुल से संबंधित जीव हैं और इनका अम्ल भी पूछा जाता है कि चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो चींटियों में फार्मिक अम्ल पाया जाता है फ्रेंड्स। तो ये दोनों फैक्ट आपको यहाँ से याद रखने हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्न में से किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? तो द्वितीय अशोक हर्षवर्धन को कहा जाता है, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और यदि आपसे पूछा जाता है कि हर्षवर्धन की जीवनी का नाम क्या है और यह किसने लिखी, तो हर्षवर्धन की जीवनी का नाम हर्षचरित है और यह बाणभट्ट ने लिखी थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, किस अधिनियम के अंतर्गत अंग्रेजों ने भारत में पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का आरंभ किया? तो अंग्रेजों ने भारत में पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का आरंभ भारत परिषद अधिनियम 1909 में किया, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख रहे होंगे एक वर्ड लिखा है सांप्रदायिक निर्वाचन। तो सांप्रदायिक निर्वाचन से तात्पर्य है कि आरक्षित वर्ग का ही प्रतिनिधि चुनाव में खड़ा हो सकता है तथा धर्म विशेष के लोग ही मतदान कर सकते हैं। और जो 1909 के अधिनियम में मुसलमानों को सांप्रदायिक निर्वाचन का अधिकार दिया गया था। तो फ्रेंड्स इतना याद रखेंगे इस क्वेश्चन से आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की चर्चा की है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पांच प्रकार की स्वतंत्रता की चर्चा की गई है। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी है। तो फ्रेंड्स आप इसे याद रखेंगे। और चलिए हम देख लेते हैं वह प्रकार कौन कौन से हैं। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। तो आप इन सभी को याद रखेंगे। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है यहाँ से कि संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है? तो संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है। कितने? तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक। फ्रेंड्स तो क्वेश्चन इंपोर्टेंट है, आप याद रखेंगे यहाँ से सभी को। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो वर्ल्ड बैंक को International Bank for Reconstruction and Development के नाम से जाना जाता है, यानी इसका ए ऑप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा। बात करें हम इसकी स्थापना की कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय पूछा जाता है तो इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है फ्रेंड्स। तो इतना आपको याद रखना है यहाँ से। क्वेश्चन नंबर एटीन है, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच किस बल के कारण समुद्र में ज्वार भाटे आते हैं? तो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है इसके कारण ज्वार भाटे आते हैं समुद्र में, यानी जो सी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो आप इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, कोविड नाइन्टीन या ऐसी अन्य परिस्थितियों में सरकार किसी भी व्यक्ति से बिना वेतन सेवा ले सकती है, यह किसमें उल्लेख है? तो कोविड नाइन्टीन या ऐसी अन्य परिस्थितियों में सरकार किसी भी व्यक्ति से बिना वेतन सेवा ले सकती है और यह उल्लेख मूल अधिकारों में किया गया है, यानी जो ए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अनुच्छेद तेईस के दो में उल्लेख है कि सार्वजनिक प्रयोजन के लिए सरकार अनिवार्य सेवा बिना वेतन के ले सकती है और यदि आपसे पूछा जाता है कि जो मूल अधिकार हैं इनका वर्णन किस भाग में किया गया है, तो संविधान के भाग तीन में, संविधान के भाग तीन में और अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, थर्ड वर्ल्ड का उपयोग किन के संदर्भ में किया जाता है? तो थर्ड वर्ल्ड शब्द का उपयोग विकासशील देश के संदर्भ में किया जाता है, यानी जो वी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, थर्ड वर्ल्ड या तीसरी दुनिया के देश उन देशों को कहा जाता है जो अभी विकासशील हैं। फ्रेंड्स क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको इसे याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लागू करना किसका कर्तव्य है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य है, यानी जो वी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और यदि आपसे पूछा जाता है कि नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है, तो नीति निर्देशक के तत्वों का वर्णन संविधान के भाग चार में, किसमें? संविधान के भाग चार में और अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक किया गया है फ्रेंड्स। सो आप इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारत में अर्धचंद्राकार समुद्र तट कहाँ देखने को मिलता है? तो भारत में अर्धचंद्राकार समुद्र तट कन्याकुमारी तट पर देखने को मिलता है, यानी जो डी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा, तो आप इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, बाल यानी हेयर जिस प्रोटीन का बना होता है उसे कहते हैं। तो बाल जो है यह कैरोटीन प्रोटीन के बने होते हैं, यानी जो सी ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मनुष्य के बाल एवं नाखून में कैरोटीन नामक प्रोटीन उपस्थित होता है, तो फ्रेंड्स आप इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, इक्कीस नवंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इक्कीस नवंबर को विश्व भर में दो दिवस मनाए जाते हैं। पहला तो है विश्व टेलीविज़न दिवस और दूसरा है विश्व दूरदर्शन दिवस। यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों, विश्व टेलीविज़न डे और विश्व दूरदर्शन दिवस जो है इक्कीस नवंबर को विश्व भर में मनाए जाते हैं एक साथ। तो फ्रेंड्स आप इसे याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है और ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है जो कि आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन होगा। तो आज का आपका चैलेंजिंग क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? आपके सामने चार ऑप्शन है फ्रेंड, जो भी इसका राइट आंसर है आप अपने कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं और इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी डिटेल आपको पता है वो भी आप अपने कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स. आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ढेर सारा लाइक करें वीडियो को, अपने स्टडी ग्रुप और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस जरूर करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के अपडेट तुरंत मिल सके। और फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यूँ ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप जुड़े रहें हमारे चैनल Riya Study Point से। तो फ्रेंड्स चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।